हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एग्ज़ाम एकेडमी के इस इंफॉर्मेशनल प्लेटफॉर्म पर, जहां हम आप सभी तक भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी, किसी स्टेट या किसी नेशनल इंस्टीट्यूशन से अगर प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर या असिस्टेंट प्रोफेसर से रिलेटेड कोई रिक्रूटमेंट रहता है तो उसका इन्फॉर्मेशन हम वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। यहां पर हम प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर से संबंधित रिक्रूटमेंट के ऊपर डिस्कस करेंगे। यहां पर जो रिक्रूटमेंट मांगी जा रही है वो निकल कर आई हुई है जवाहरलाल स्नातकोत्तर अनुसंधान संस्थान से, जिसे JIPMER Pondicherry and Karaikal campus के अंदर ये रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। तो इसी टॉपिक पर हम बात करेंगे। यहाँ पर जो सीटें हैं वो रेगुलर बेसिस पर निकल कर आई हुई है, है जिसके ऊपर हम डिस्कस करने वाले हैं। हम यहाँ पर देखेंगे कौन से डिपार्टमेंट से कितनी सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं, साथ ही साथ फॉर्म को अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है और यहाँ पर जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांगे जा रहे हैं, इन सभी चीज़ों को वीडियो में स्टेप बाय स्टेप समझने का प्रयास करेंगे। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें ताकि इस तरीके का सभी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को समय पर मिलता रहे। तो यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं Jawaharlal institute of post graduate medical education and research की तरफ से आए हुए रिक्रूटमेंट के ऊपर। इसे जवाहरलाल स्नातकोत्तर आयुर्विज्ञान शिक्षा एवं अनुसंधान के नाम से भी जाना जाता है। ये जो संस्थान है वो स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय भारत सरकार के अधीन एक राष्ट्रीय महत्व की संस्था है। तो नेशनल गवर्नमेंट के अंतर्गत आने वाला एक इंस्टीट्यूशन है जो कि पांडिचेरी में इस्टेब्लिश्ड है और यहीं से ये रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं परमानेंट पोजीशन पर। यहाँ पर रिक्रूटमेंट जो है वो 16 अक्टूबर 2024 को पब्लिश किया गया है। इस नोटिफिकेशन में जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप सभी को इनवाइट किया हुआ है इस इंस्टीट्यूशन द्वारा। प्रोफेसर का पोस्ट है, असिस्टेंट प्रोफेसर का पोस्ट है, रेगुलर बेसिस पर सीटें निकल कर आई हुई हैं। सीटें जो हैं वो मांगे गए हैं JIPMER Pondicherry की एक कैंप संस्थान से और साथ ही साथ जो कराईकल कैंपस है यहाँ से भी रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। तो दो जगह से ये रिक्रूटमेंट निकल कर आए हुए हैं जिसके लिए आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। 21 नवंबर 2024 का यहाँ डेट रखा गया है, इस डेट से पहले ही आपको फॉर्म अप्लाई कर लेना है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं डिपार्टमेंट को। तो आप अगर एनेस्थेसियोलॉजी से फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं पांडिचेरी का जो कैंपस है वो यहाँ पर मेंशन है और जो कराईकल का कैंपस है दोनों यहाँ पर मेंशन है। दोनों में प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर का पोस्ट है। तो आप इसको चेक कर लेंगे। आप जहाँ से भी फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं उस कैंपस में दिए गए सीटों की संख्या को चेक कर लें। यहाँ पर एनेस्थेसियोलॉजी से रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। एनेस्थेसियोलॉजी में कार्ड।
कार्डियक से रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है, एनाटॉमी से रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। इसके बाद क्लिनिकल इम्यूनोलॉजी से रिक्रूटमेंट मांगा गया है और यहीं पर लैब सर्विस में रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है। डेंटिस्ट्री में यहाँ पर रिक्रूटमेंट निकल कर आए हुए हैं। इसके बाद आप डिपार्टमेंट ऑफ डर्मेटोलॉजी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, इमरजेंसी मेडिसिन सर्व, मेडिकल सर्विस से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, एंडोक्रिनोलॉजी से आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ई एन टी से आप अप्लीकेशन यहाँ पर डाल सकते हैं, फॉरेंसिक मेडिसिन एंड टॉक्सिकोलॉजी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर गैस्ट्रो में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। गैस्ट्रो के लिए सर्जिकल और मेडिकल दोनों में रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। जेरिट्रिक मेडिसिन से रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। J I P M E R international school of public health से रिक्रूटमेंट मांगा गया है, जिसमें इन्वायरमेंटल हेल्थ, एपिडेमियोलॉजी से, उसके बाद मैटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ से रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। इसके बाद आप नॉन कम्युनिकेबल डिसीज़ से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, मेडि-, मेडिसिन से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, मेडिसिन में होम्यो से आप होम्योलॉजी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, नैनो नैनोटोलॉजी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, नेफ्रोलॉजी, न्यूक्लियर मेडिसिन, साथ साथ गैस्ट्रोलॉजी में गाइनो गाइनिकोलॉजी में से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, आर्थोपेडिक्स से, पीडियाट्रिक्स से, पैथोलॉजी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं फिजिकल मेडिकल एंड रिहेबिलिटेशन से, फिजियोलॉजी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ रिजर्वेशन का भी पोस्ट है जिसमें आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए अप्लाई किया गया है। इसमें प्रिवेंटिव एक्नोलॉजी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, सोशल मेडिसिन से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, साइकेट्री से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, पुल्मोनरी मेडिसिन से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, रेडिएशन ऑक्नोलॉजी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, रेडियो डायग्नोसिस, रेडियो डायग्नोसिस में इंटरवेंशनल से आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, सर्जरी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, सर्जिकल एंड ऑक्नोलॉजी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, यूरोलॉजी से आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर प्रोफेसर के लिए 26 सीटें हैं और 35 सीट जो है वो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए निकल कर आया हुआ है पांडिचेरी कैंपस से, और वहीं 2 सीटें यहाँ पर प्रोफेसर और 17 सीटें असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए निकल कर आया हुआ है कैरिकल कैंपस से यहाँ पर जो एप्लीकेशन मांगे जा रहे हैं। वहीं यहाँ पर एज लिमिट की अगर हम बात करें तो ऐसे ऐसे कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं प्रोफेसर के पोस्ट पर जो 58 साल तक का अपना डेट जिनका बचा हुआ हो, यानी कि जो 58 साल तक के हैं वो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए यहाँ पर 50 साल का एज लिमिट रखा गया है। 5% का रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हैं। सैलरी की बात करें तो अगर आप प्रोफेसर के लिए यहाँ अपॉइंट होते हैं तो आप लोगों को एकेडमिक पे लेवल 14 की सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी। एक लाख अड़सठ हज़ार नौ सौ रुपये से एंट्री सैलरी यहाँ पर स्टार्ट है। वहीं असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एकेडमिक पे लेवल 12 की सैलरी आप लोगों को मिलेगी एक लाख एक हज़ार पाँच सौ रुपये की यहाँ पर आप लोगों को एंट्री सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी। वहीं क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर हर एक पोस्ट पर अलग क्वालिफिकेशन मेंशन किया गया है, लेकिन जो बेसिक क्वालिफिकेशन है उसमें आप लोगों का असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आ, मास्टर्स होना ज़रूरी है, यानी कि आप एमडी या एमएस आप लोगों ने पास आउट किया हुआ हो मेडिकल फील्ड में, साथ ही साथ 3 इयर्स का एक्सपीरियंस आप लोगों के पास हो, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। वहीं सेम क्वालिफिकेशन के साथ साथ 14 इयर्स का एक्सपीरियंस प्रोफेसर के पोस्ट पर यहाँ पर मांगे जाएंगे। तो जिनके पास जो एक्सपीरियंस है उसके आधार पर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आप जिस भी डिपार्टमेंट से फॉर्म अप्लाई करेंगे रिलेटेड सब्जेक्ट में आपके पास मास्टर्स होना ज़रूरी है, तो ही आप फॉर्म अप्लाई करने के लिए यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं, जो लोग फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, वो लोग 21 नवंबर 2024 से पहले अपने एप्लीकेशन फॉर्म को ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से फिलअप कर लें। यहाँ पर ऑनलाइन प्रोसेस से आपका फॉर्म अप्लाई किया जाएगा। इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर इनका ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot J I P M E R dot A D U dot in पर visit करके आप लोग ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिलअप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। इस तरीके के और भी इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहेंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।